हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने का कंसेप्ट सीखेंगे, ठीक है। सो मान लीजिए अगर कुछ इस तरह का अरेंजमेंट अगर आपको गिवन है और बोला गया है कि इसमें किसी दो पॉइंट के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना, तो हम लोग कैसे निकालेंगे ये हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे, ठीक है। सो देखिए अरेंजमेंट गिवन है, इसमें हर एक रेजिस्टेंस का वैल्यू टू ओम है, ठीक है। सो इसमें अगर बोला गया है ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना, सो इसको हम लोग तीन तरह से निकाल सकते हैं। जो फर्स्ट कंसेप्ट है that is the current distribution use करके, verticalsymmetry यूज करके, and third is horizontal symmetry use करके, ठीक है। तीनों में आंसर सेम आएगा। सो एक एक करके हम लोग डिस्कशन करते हैं कि तीनों में हम लोग किस तरह से निकालेंगे। सबसे पहले आते हैं Current Distribution में। सो देखिए ए और बी के बीच में निकालना है। सो मान लीजिए कि यहाँ पर इनपुट करंट जो है that is four आई, ठीक है। आप आई भी मान सकते हैं, नो इशू, बट सिंप्लिसिटी के लिए हमने फोर आई माना है क्योंकि यहाँ पर करंट जो है ये चार इक्वल फोर इक्वल पाथ में ये डिवाइड हो रहा है, ठीक है। सो फोर आई करंट अगर इंटर होगा, सो फोर आई करंट क्या होगा बच्चों, यहाँ से निकलना भी चाहिए, ठीक है। सो देखिए two ohm two ohm two ohm two ohm, so current क्या होगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। सो मान लिया इसमें आई है, इसमें भी आई है, इसमें भी आई है, ठीक है, देन इसमें भी आई है, ठीक है। सो अगर ऐसा है सो करंट यहाँ भी आई आना चाहिए, यहाँ भी आई आना चाहिए, यहाँ पर भी आई और यहाँ पर भी इस पाथ में भी आई आना चाहिए, ठीक है। So that I plus I plus I plus I four I होना चाहिए, ठीक है। सो that means ये करंट क्या है, ये करंट जो है ये इस तरह से पास होगा, ये करंट को इस तरह से पास होना चाहिए, इस करंट को इस तरह से पास होना चाहिए एंड इस करंट को इस तरह से पास होना चाहिए, ठीक है। दैट मीन्स ये पॉइंट क्या होगा, ये पॉइंट स्प्लिट हो जाएगा, ठीक है। सो स्प्लिट होने के कारण इसको हम लोग स्प्लिट शो कर सकते हैं। अब देखिए ये जो टू ओम रेजिस्टेंस आप देख रहे हो, अगर करंट ये आई गया है यहाँ पर, ठीक है, फर्दर इसको आप अगर डिवाइड करते भी हो अगर, ठीक है, सो इक्वल अमाउंट अमाउंट में डिवाइड होगा। इस करंट में से मान लीजिए आपने कुछ पोर्शन इधर भेज दिया, इसमें से भी कुछ पोर्शन आपने इधर भेज दिया, ठीक है। सो दोनों करंट का डायरेक्शन अपोजिट होगा, सो इसमें करंट क्या होगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। और ऐसे भी ये डिस्ट्रीब्यूशन करना यूजलेस है, ठीक है, इसमें करंट होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि ये करंट जो है आपका इस तरह से निकल जाएगा, ये करंट इस तरह से निकल जाएगा, क्योंकि दोनों का वैल्यू टू ओम है, ठीक है। V equal to I R, potential drop same होगा अगर करंट सेम है, रेजिस्टेंस सेम है, ठीक है। सो जितना ड्रॉप इसमें होगा उतना ही ड्रॉप इसमें होगा, ठीक है, है ना, जितना इसमें ड्रॉप होगा उतना ही इसमें ड्रॉप होगा, ठीक है। सो इस पॉइंट का पोटेंशियल और इस पॉइंट का पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा, सो करंट इसमें जीरो होगा। सो Current Distribution अगर लगाइएगा, ठीक है, सो ये करंट ऐसे निकलेगा, ये इसमें से निकलना चाहिए, ये इसमें से और इस तरह से। सो that means ये रेजिस्टेंस जो आप देख रहे हैं ना, इसका यूज़ नहीं है, ठीक है। सो इसका यूज अगर नहीं होगा, सो ये डायग्राम कुछ इस तरह का अरेंजमेंट जो है ये सिंपल हो जाएगा, ठीक है। सो देखिए इसमें क्या किया हमने, बीच वाला टू ओम हटा दिया और इस पॉइंट जो ये पॉइंट ज्वाइंट था, ठीक है, इस नोड को हमने क्या किया, स्प्लिट कर दिया। सो स्प्लिट करने के कारण क्या होगा, देखिए आई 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 आई, यहाँ फोर आई है, ठीक है, सेम फोर आई यहाँ निकल जाएगा और ये आई जो है ये फ्लो होके इसमें आ जाएगा। देन ये वाला आई जो है यहाँ चला आएगा, ठीक है, ये आई यहाँ चला आएगा, ये आई यहाँ चला आएगा। सो इस तरह से अगर देखिएगा, सो ये टू ओम, ये टू ओम क्या है, सीरीज में है, सो कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा, four ohm, then this two, this two, it is also four, then again four, then four, ठीक है। सो फोर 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 ये पैरेलल में हो जाएगा और पैरेलल में हो जाएगा, सो इसका आर इक्विवेलेंट कितना आएगा, वन ओम आएगा, ठीक है। देन फिर आते हैं हम लोग verticalsymmetry में। तो देखिए verticalsymmetry मीन्स एक ऐसा लाइन इसमें आपको चूज करना है जिसके दोनों साइड सेम अरेंजमेंट हो। सो verticalsymmetry में देखिए ये एक लाइन है, ठीक है, जिसके इस साइड लेफ्ट में और राइट में सेम अरेंजमेंट है, कोई चेंजिंग नहीं है। सो अगर ऐसा होता है, सो इस लाइन पर जो भी पॉइंट होंगे वो सारे इक्विपोटेंशियल होंगे, मीन्स उनको जो है आपस में मर्ज कर देना है, एक सिंगल पॉइंट बना के इसको ज्वाइंट कर देना है। सो सिंगल पॉइंट बना के अगर इसको ज्वाइंट कीजिएगा, ठीक है, verticalsymmetry में, सो इस तरह से ये हो जाएगा, ठीक है। यही पॉइंट है जिसको हमने मर्ज किया है, ठीक है, ये वाला देख लीजिए, इसको, इसको और इसको हमने मर्ज कर दिया, टू ओम का वैल्यू खत्म हो गया। सो इससे क्या होगा, ये two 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 parallel हो गया, देन फिर बीच में ये पॉइंट आ गया, then two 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 again parallel, ठीक है। सो देखिए इस तरह का अरेंजमेंट हो जाएगा। सो यहाँ पर देखिए टू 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 टू, ये फोर टू ओम रेजिस्टेंस पैरेलल में है, सो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, two by four, that is one by two ohm, और इसका भी वन बाई टू ओम, अगेन ये सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया। सो आर इक्विवेलेंट कितना होगा, वन ओम, सेम आया, ठीक है। अब आते हैं horizontal Symmetry पर। हॉरिजॉन्टल मीन्स आप एक ऐसा हॉरिजॉन्टल लाइन इसमें चूज कीजिए, डिसाइड कीजिए जो कि जिसके ऊपर और नीचे सेम पोर्शन हो। सो ये लाइन है ए और बी के बीच में, लेकिन याद रखना है कि जब horizontal Symmetry लगाएंगे सो इसको इक्विपोटेंशियल नहीं बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि करंट यहाँ से एंटर करेगा और यहाँ से निकलेगा, ठीक है, उसके बीच में रेजिस्टेंस का अरेंजमेंट है और आपको ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। सो अगर मर्ज कर दीजिएगा तो फिर रेजिस्टेंस क्या निकालिएगा, ठीक है। सो इसलिए इसमें क्या करना है, एक लाइन चूज कीजिए जो इसको ऊपर नीचे सेम पोर्शन में डिवाइड करता हो, सेम अरेंजमेंट हो, ठीक है। सो ये लाइन है, that means this dotted line, ये ए बी लाइन है, ठीक है। सो क्या करना है, इसके ऊपर वाले पोर्शन को फोल्ड करके नीचे वाले पे मर्ज कर दीजिए, या नीचे वाले को फोल्ड करके ऊपर वाले पे मर्ज कर दीजिए, क्योंकि नीचे और ऊपर जो है सेम अरेंजमेंट है, ठीक है। सो इस लाइन के ऊपर नीचे वाले को फोल्ड कर दीजिए। सो फोल्ड जब कीजिएगा सो ये टू इसके साथ चलाएगा, ये टू इसके साथ चलाएगा पैरेलल में, देन ये टू इसके साथ, ये टू इसके साथ पैरेलल में और ये टू इसके साथ पैरेलल में, ठीक है। सो अरेंजमेंट आपका कुछ इस तरह से हो जाएगा, देख लीजिए इस तरह से, ठीक है। सभी रेजिस्टेंस टू ओम है, सो टू टू इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन वन हो गया, इस टू टू का वन हो गया, इस टू टू का वन हो गया, इस टू टू का वन हो गया, अगेन इस टू टू का वन हो गया, ठीक है। आप ध्यान से देखिए ये क्या है, व्हीटस्टोन ब्रिज है, Wheatstone bridge. So Wheatstone bridge है, इसमें भी अगर Current Distribution लगाइएगा तो सेम कंसेप्ट, इसका वैल्यू नहीं है, ये काम नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि इस पॉइंट का पोटेंशियल इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम होगा, सो इसमें करंट जीरो हो जाएगा, सो इसका यूज नहीं है, सो इसको हटा देना है, ठीक है। सो इसको हटा दीजिएगा तो क्या होगा, ये रेजिस्टेंस ये रेजिस्टेंस सीरीज में हो गया, सो टू ओम, ये ये सीरीज में हो गया, सो अगेन टू ओम, ये टू टू पैरेलल में है, सो इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस वन ओम आएगा, ठीक है। सो इस तरह से अगर कभी भी इस तरह का अरेंजमेंट मिले सो आप उसमें तीनों कंसेप्ट देख लीजिए। अगर verticalsymmetry नहीं लग रहा है, horizontalsymmetry नहीं लग रहा है, तो Current Distribution से तो बनेगा ही बनेगा, ठीक है। और अगर वर्टिकल horizontal Symmetry लग रहा है तो आप उसको लगा दीजिए, तीनों में से कोई मेथड यूज कीजिए। इस तरह का कॉम्प्लेक्स सर्किट अगर आता है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना, सो वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है।